Hello engineers, welcome to the world of civil Guruji. Civil engineer training institute में आप सभी का स्वागत है। मैं सुदीप कुमार अग्रवाल, स्ट्रक्चर डिजाइनर, आप सभी के लिए civil guruji. आज का टॉपिक बहुत बेसिक है, हर एक सिविल इंजीनियर को ये टॉपिक आना चाहिए। सिंपल क्या बात हो रही है, बाहर की वॉल की साइज़ क्या होनी चाहिए, अंदर की वॉल की साइज़ क्या होनी चाहिए। अब साथ ही साथ कितनी साइज़ की वॉल अपने पास होती है, मतलब जो brickwork होता है वो कौन से कौन से साइज़ की brickwork हो सकता है। जैसे आपने कभी देखा होगा कहीं पर चौदह इंच की brickwork होती है, कहीं पर सोलह, कहीं पर अठारह। और अब आज की डेट में देख रहे होगे तो आठ इंची, नौ इंची, साढ़े चार इंची और चार इंची की brickwork होती है। ये सब क्या होता है इसके बारे में पूरा डिटेल में जानते हैं आज के वीडियो में। आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और ये वीडियो बहुत अच्छा लग रहा होगा, ये टॉपिक आपके काम का होगा तो लाइक करना ना भूलें। अब देखते हैं कि जो चौदह इंच की brickwork होती थी वो कहाँ यूज़ होती थी। वो पहले के कंडीशन में जब अपना फ्रेम स्ट्रक्चर के बदले लोड बियरिंग स्ट्रक्चर होता था तब वहाँ पर बनाया जाता था चौदह इंच की brickwork या सोलह या अठारह, वो डिपेंडिंग अपॉन द स्ट्रक्चर कि कितना बड़ा है। परंतु आपको भी पता होगा कि लोड बियरिंग स्ट्रक्चर में क्या नुकसान था। लोड बियरिंग स्ट्रक्चर में नुकसान था क्या, अपन लोग हाई स्टोरी की बिल्डिंग बनाना बहुत कॉस्टली भी पड़ता था और बहुत कठिन होता था उसका design procedure. Load bearing structure क्या होता है, मैं एक बार छोटा सा रिमाइंडर दे देता हूँ कि जहाँ पर कॉलम और बीम नहीं बनाते थे हम, सिर्फ brickwork के हेल्प से पूरा स्ट्रक्चर डिजाइन होता था, brickwork के ऊपर स्लैब का लोड आ जाता था। अभी आज की डेट में जो हमारा पूरा डिज़ाइन होता है वो आपके फ्रेम्ड स्ट्रक्चर के बेस में होता है, जहाँ पर मेन लोड आपका कॉलम और बीम लोड कैरी करता है। आपका स्लैब ट्रांसफर करेगा बीम में, बीम ट्रांसफर करेगा कॉलम में, और वही कॉलम फाउंडेशन में जाएगा और सॉइल में ट्रांसफर कर देगा। ये आज के डेट में फ्रेम स्ट्रक्चर का बेसिक होता है। तो इस हिसाब से वॉल का तो कोई रोल ही नहीं है। वॉल का आपका होना या ना होना मतलब एक ही है, वो कोई लोड ट्रांसफर में बिहेव ही नहीं करता, वो डायरेक्ट स्ट्रक्चर लोड ले रहा है और सॉइल तक ट्रांसफर करता है। तो भी आज भी बाहर की वॉल थोड़ी सी ज़्यादा मोटी होती है, इनर वॉल पतली होती है। अब देखते हैं कि पहले बाहर की वॉल कितनी मोटी होती है। देखते हैं अब इस वॉल के बारे में, आउटर वॉल के बारे में। अब जैसे ये आउटर वॉल है, आउटर वॉल यहाँ पर 200 mm की है या फिर हो सकती है 230 mm की, जो कि बोला जाता है 9 इंची या फिर 8 इंची। अब ये डिपेंड करता है आपके brickwork के साइज पे। जैसे आपका brickwork कहीं 230 क्रॉस 115 क्रॉस 70 तो आपकी वॉल हो जाएगी 230 की। वहीं कहीं आपका brickwork 200 क्रॉस 100 क्रॉस 100 है तो आपकी brickwork wall आ जाएगी आपकी 200 mm की। और कहीं और स्पेसिफिक करें, जैसे यहाँ पर प्रेजेंटली गवर्नमेंट में मना कर दिया है रेड ब्रिक को यूज़ करने कोई से भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में, तो पूरे में यूज़ होता है ये फ्लाई ऐश ब्रिक, जो कि आपको यहाँ दिख रहा है, ये पूरे फ्लाई ऐश ब्रिक्स हैं। गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट में यहाँ पर नियम है कि फ्लाई ऐश ब्रिक ही यूज़ करना है, रेड ब्रिक्स अलाउड नहीं है। और उसका साइज़ होता है 200 क्रॉस 100 क्रॉस 100, ये साइज़ हुआ। तो इसी के कारण हम बाहर की पूरी वॉल को 200 mm की करते हैं। अब बाहर की वॉल को 200 mm के बदले 100 mm की कर दें तो क्या होगा, 200 mm का रखने का रीज़न क्या है, सबसे पहले ये पता करते हैं। सबसे पहले एक सिक्योरिटी रीज़न की कंसर्न कि आपकी वॉल जल्दी डैमेज ना हो, इसके कारण 200 mm की होती है। दूसरी, थर्मल आइसोलेशन प्रोवाइड करती है। जितना ज़्यादा उसकी विड्थ रहेगी उतना ज़्यादा थर्मल आइसोलेट रहेगा, एक बार में गर्मी नहीं आएगी, एक बार में ठंडी टेम्परेचर नहीं आएगा। साथ ही साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि विंड और पानी के कारण आसानी से सीपेज अंदर घुस जाता है, वो सीपेज से बताता है। तो इसी कारण हम 200 mm की वॉल, जितनी भी एक्सटीरियर वॉल है जो कि एनवायरमेंटल कंडीशन के ऊपर एक्सपोज है, वहाँ पर हम 200 mm की वॉल लगाते हैं। क्यों? क्योंकि एनवायरमेंट कंडीशन के कारण वो वॉल जल्दी डैमेज हो सकती है। इसी कारण 100 mm की या फिर 4.5 इंच की वॉल हम कभी भी बाहर पर प्रोवाइड नहीं करते, वो 200 mm की ही वॉल होनी चाहिए। अब चलते हैं अंदर की वॉल की बात करते हैं। अंदर की वॉल हर दम आपको 4 इंची या 4.5 इंची मिलेगी, जितने भी रेसिडेंशियल बिल्डिंग है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि आपको प्रॉपरली दिख रहा होगा, ये 4 इंची की दीवार है, मतलब 100 mm की दीवार है। यहाँ पर 100 mm की दीवार क्यों दिया गया है? क्योंकि ये इनर वॉल है, इसमें लोड कैरिंग तो पहली बात होता ही नहीं, चाहे वो इनर हो या एक्सटीरियर हो, वहाँ पर तो लोड कैरिंग कैपेसिटी है ही नहीं वॉल की। साथ ही साथ इनका काम क्या है, सिर्फ एक सेपरेशन बनाना, बाहर और अंदर पे एक सेपरेशन क्रिएट कर रहा है और इसका कोई काम नहीं है। इसमें एनवायरमेंटल कंडीशन भी कुछ नहीं आ रही, कोई ज़्यादा रेन वाटर नहीं आएगा, कुछ इफेक्ट नहीं कर रहा, तो सिर्फ एक सेपरेशन के लिए कर रहे हैं हम काम। तो इसके कारण इसको 100 mm की भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कहीं चाहे तो इसको 8 इंची की भी बना सकते हैं, मतलब 200 mm की भी बना सकते हैं। उससे नुकसान क्या होगा, आपके स्ट्रक्चर में लोड बढ़ेगा। दूसरी चीज़, आपकी थोड़ी सी जगह कम हो जाएगी। इसके कारण हर दम इनर जो वॉल रहती है उसको हर दम पतली रखने की कोशिश किया जाता है। पतली कितनी, जैसे आपने बाहर पर 9 इंची की की है तो अंदर 4.5 इंची हो जाएगी, जैसे बाहर आपने 200 mm की की है तो अंदर 100 mm। ये भी फिर किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, आपके ब्रिक के साइज़ के ऊपर। आपने ब्रिक कौन सा चूज़ किया है, 230 का, जैसे यहाँ पर प्रेजेंटली रेड ब्रिक्स आपको मिलती है 230 क्रॉस 115 क्रॉस 70। वही कहीं आप फ्लैश ब्रिक की बात करें तो 200 क्रॉस 100 क्रॉस 100 की मिलती है, जो कि ये ब्रिक्स है। और एक और चीज़, कभी भी हम लोग कहीं पतली वॉल प्रोवाइड कर रहे हैं, मतलब जो 4.5 इंची की वॉल है या फिर 4 इंची की वॉल है, वहाँ पर बहुत ज़रूरी है आपको, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सील बैंड दिया गया है, उसी तरह से लिंटल बीम भी देना रहता है, तभी आपका 100 mm की वॉल सेफ रहेगी। 100 mm वॉल में कंपलसरी है कि सील बैंड प्रोवाइड करें। आपके लिए साथ ही साथ एक नई चीज़ आई है, Pocket Diary. Pocket Diary में आपको क्या-क्या मिलता है, Pocket Diary में जितना भी फील्ड का नॉलेज है वो पूरा मिलेगा। जैसे आपको यूनिट conversion करना है तो वो पूरा सिखाया जाएगा। कन्वर्ट factor मतलब मीटर को फीट में कैसे कन्वर्ट करें, उसके लिए क्या इंटू करना है, कैसे करना है, वो बताया गया है। साथ ही साथ कितनी भी checklist, जो भी checklist आपको फील्ड में यूज़ होने वाली है उसके बारे में पूरा बताया गया है। और मटेरियल में क्या-क्या टेस्ट करना है, साइट में कौन से कौन से टेस्ट होते हैं, उसमें कैसे परफॉर्म करना है, उसके बारे में पूरा डिटेल दिया गया है। साथ ही साथ जो जो थंब रूल आपको फील्ड में रिक्वायर्ड है, जो भी साइट एग्जीक्यूशन में साइट इंजीनियर को रिक्वायर्ड है, वो पूरा बताया गया है। इक्विपमेंट जो यूज़ होने वाले साइट में उसके बारे में पूरा डिटेल दिया गया है।
और उसके साथ ही साथ कि एस्टीमेट की शीट कैसे दिखती है, बीओक्यू की शीट कैसे बनानी है, उसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। मैं लिंक में इसके बारे में और डिटेल भी दिया हूँ, आप वहाँ जाके एनरोल हो सकते हैं। ये पूरा कोर्स आपको सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिल सकता है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये पूरा कोर्स जितना मैंने पूरा बताया है वो पूरा एक पीडीएफ में पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है आपको, वो भी सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़ में आपको ये मिल सकता है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप एनरोल होइए। वहां से आपको पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए सिर्फ अटैचमेंट में जाना है, वहां पर डाउनलोड में क्लिक करना है। साथ ही साथ आपको पूरा एस्टिमेशन सीखना है कि ये पूरे आपने जितना कंस्ट्रक्शन प्रोसेस देखा उसका प्रोसेस कैसा होता है, उसको एस्टिमेशन शीट कैसे बनाते हैं, उसकी बीओक्यू शीट कैसे बनाते हैं और बीबीएस में कटिंग लेंथ कैसे निकालते हैं, पूरे स्ट्रक्चर में जितना रेनफोर्समेंट निकलने वाला है उसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। आपको कोई क्लाइंट आपके पास आया, उसको सबमिशन ड्राइंग चाहिए तो सबमिशन ड्राइंग कैसे बनाना है, ये पूरा आप डिटेल सीखते हैं ऑटो कैड में। उसके बाद आप क्लाइंट आया है तो आपको सबमिशन ड्राइंग बस नहीं मांगेगा, वो मांगेगा थ्री डी एलिवेशन, उसका घर कैसे दिखने वाला है, उसका घर आसपास से कैसे दिखने वाला है, उसका पूरा वॉक थ्रू कि वो घर में घुस रहा है तो उसको आजू बाजू के कमरे कैसे दिखेंगे, आजू बाजू का स्ट्रक्चर कैसे दिखेगा, पूरा आप रिविट में सीखते हैं। उसके बाद उसका स्ट्रक्चर डिजाइनिंग करना कि उसमें कॉलम कहाँ पर प्लेस करना है, कितने साइज़ का कॉलम प्लेस करना है, कितनी साइज़ की उसकी बीम होगी, उसको कैसे इकोनॉमिकल बना सकते हैं, ये पूरा आप ई टैब में सीखते हैं। साथ ही साथ हर एक साइट में जो मटेरियल यूज़ होने वाला है उसकी क्वांटिटी निकालना कि कितना क्वांटिटी लगेगा, ये पूरा क्वांटिटी एस्टिमेशन साथ में रेट एनालिसिस में सीखते हैं। रेट एनालिसिस में आप ये भी सीखते हैं कि उसमें कितने लेबर लगने वाले हैं, कब तक लगेंगे। उसके बाद आपका पॉइंट आता है एमएसपी, जो कि एक बहुत हाई लेवल सॉफ्टवेयर है जिसमें कि आप पूरा सीखते हैं कि प्रोजेक्ट में कितने, मतलब फर्स्ट वीक में आपको कितना कॉस्टिंग आएगा, सेकंड वीक में कितना कॉस्टिंग आएगा, थर्ड वीक में पूरा प्रोजेक्ट स्टार्ट कब हो रहा है, एंड कब हो रहा है, उसमें कितना मटेरियल लगेगा, हर वीक आपको साइट में कितना मटेरियल बुलाना है, ये पूरा डिटेल में आप सीखते हैं एमएसपी में। उसके बाद आता है बिलिंग, कि आपने साइट में पहुंच गए, मुझे बिल बनाना है, कॉन्ट्रैक्टर रेट बिलिंग बनाना है, तो वो कैसे बना सकते हैं, जो कि कॉमन लैंग्वेज में स्लैब रेट बिलिंग भी बोलते हैं। साथ ही साथ कहीं आइटम वाइज बिलिंग बनाना है, जैसे मुझे सिर्फ एक आइटम का पूरा बिल बनाना है तो वो कैसे बना सकते हैं, और गवर्नमेंट के हिसाब से मेजरमेंट बुक कैसे भरते हैं, बिल बुक कैसे भरते हैं, वो पूरा डिटेल में देखते हैं आप। ये पूरी चीज़ आपको मिल सकती है कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में, वो भी सिर्फ नाइन थाउजेंड में। और कहीं आपको और एडवांस चीज़ें चाहिए, जैसे है कॉन्ट्रैक्ट एंड Tendering, कि प्री बिडिंग कैसे होती है, टेंडर कैसे भरना है, टेंडर को अप्लाई कैसे करना है, वो पूरा इन्फॉर्मेशन मिलता है आपको कॉन्ट्रैक्ट एंड Tendering में, जो कि ये पूरा जो मैंने आपको कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स का बताया था कोर्स, साथ साथ कॉन्ट्रैक्ट एंड Tendering, ये पूरा आपको मिल सकता है तेरह हज़ार में। साथ ही साथ कहीं आप पंद्रह सितंबर, जो कि डेट आप लोग को भी अच्छे से याद होगी, इंजीनियर्स डे, इंजीनियर्स डे के पहले आप कहीं ये कोर्स में एनरोल होते हैं तो आपको कुछ आपको स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा जब आप ऑफलाइन पढ़ने आएंगे हमारे पास। तो ये जितना कोर्स का आपने फीस दिया है उसका फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा ऑफलाइन फीस में। इसके बारे में और जानना है तो कॉल करो nine triple one double zero one two three four में, और जाके हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं civil guruji डॉट कॉम। और आपको फ्री कोर्सेज चाहिए तो आप नीचे एप्लीकेशन की लिंक दी गई है, वहां से आप एनरोल हो सकते हैं। और आपको ये पूरे ऑफर्स लेने के लिए आपको Coupon Code यूज करना है GURUJI. बने रहिए civil guruji के साथ। जय हिंद, जय भारत।